Hello friends, welcome back Hamare do vlogs. तो आज मैं बनाने वाली हूँ potato smiley, जो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इस potato smiley को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। potato smiley बनाने के लिए मैंने सबसे पहले चार से पाँच आलू को बॉईल कर लिया था। इन आलू को मैं कद्दूकस कर लूँगी। सभी आलू मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिए हैं। अब मैं इसमें तीन चम्मच भरकर कॉर्नफ्लोर डाल दूँगी। कॉर्नफ्लोर डालने से ये होगा कि हमारा जो potato smiley बनेगा वो एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होएंगे। कॉर्नफ्लोर की जगह आप मैदा भी ले सकते हैं। कॉर्नफ्लोर मैंने डाल दिया है। अब इसमें आधा छोटे चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला डाल दिया है और आधा ही छोटा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है और आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है और एक छोटे चम्मच मैंने इसमें काला नमक डाला है। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद मैं एक चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चम्मच से मिक्स करने के बाद मैं इसको हाथों से मिक्स करूँगी और इसका एक डो की फॉर्म में इसको ले आऊँगी। यहाँ मेरे आलू भी सारे अच्छे से डो के फॉर्म में आ गए हैं। एकदम मैंने इसको ज़्यादा टाइट रखा और ना ज़्यादा ही पतला है। इस हिसाब से रखा कि हमारे जो potato smiley बनेगी ना, वो आसानी से बन जाए। अब मैंने थोड़ा सा इसमें आटा लिया और एक हाथों की मदद से इनको मैं अच्छे से गोल साइज़ में कर लूँगी। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो आप एक किसी एक पेपर पर रखकर इसको बेलन से बेल सकते हैं और किसी कटर से इसको गोल साइज़ में कट कर सकते हैं। यहाँ मैंने सभी potato smiley की रोटी सी बनाकर तैयार कर ली है। यहाँ मैं अब एक पाइप की मदद से स्माइली में आइज़ का शेप दे लेती हूँ। अगर आपके पास कोई पाइप है या पीने वाला जो पाइप होता है ना, जिससे हम नारियल पानी पीते हैं, अब उसी से मैंने किया है। आपके पास जो भी है आप उसी से कर सकते हैं। अब एक चमचे की मदद से मैं इसके अच्छे से माउथ बना लूँगी। अब ऐसे ही मैं बाकी के सभी को बना लेती हूँ। यहाँ मैंने खाली चम्मच से किया था ना, तो वो चिपक रही थी। अब मैंने चम्मच में थोड़ा सा मैदा लगा लिया है। इससे बहुत ही आसानी से सभी स्माइली के माउथ बन जाएंगे। यहाँ मैंने सभी स्माइली को बना लिया था। अब मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल भी मेरा अच्छा सा गर्म हो गया है। अब धीरे धीरे उठाकर मैं सभी स्माइली ऑयल के अंदर डाल दूँगी। यह मैंने सभी स्माइली ऑयल के अंदर डाल दी है और इनको उलटते पलटते हुए हैं गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लूँगी। जब इन पर गोल्डन कलर आ जाएगा तो इसका मतलब हमारी स्माइली अच्छे से फ्राई हो जाएगी। फिर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इनको मैं बाहर निकाल लूँगी। यहाँ स्माइली पे सभी स्माइली पे अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब इन स्माइली को मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। यहाँ मैंने एक प्लेट ली थी। अब इस प्लेट के अंदर मैं सारी स्माइली निकाल लूँगी। बहुत ही जल्दी बन जाती है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। आप इस स्माइली को बच्चों के लंच बॉक्स में या सुबह का नाश्ता हो या शाम की चाय के साथ इस स्माइली को ले सकते हैं। ये स्माइली बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।